Students module 16 D1 capstone. Okay, so ये एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इससे आप कुछ ना कुछ सीखेंगे। ओके, यहाँ पे शो भी किया गया, CAPSTONE प्रोजेक्ट है। ओके, उस आपको सिखाया जाएगा। सो स्टेप बाय स्टेप हम सीखेंगे, तो let's start it. So video skip मत कीजिएगा। ओके, एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स हमेशा चेकआउट कर लीजिएगा, उससे भी अभी मैं आपके साथ कुछ शेयर करूंगी। ओके, सो बेसिकली इसमें क्या दिया गया, डी आपकी लर्निंग से रिलेटेड है, towards learning graduation certification. Okay, so ये जो आपका मॉड्यूल 16 है, ये लास्ट ऑफ द मॉड्यूल आपका रहेगा। सो, तो आपको प्रेजेंट रहना है। अगर आप कुछ भी मिस आउट करोगे, इसमें ये सिखाया जाएगा, मिस आउट करोगे तो आपके लर्निंग को अफेक्ट करेगा, क्योंकि ये आपकी लास्ट ऑफ द ईयर है, जो भी आपकी लर्निंग से रिलेटेड है, तो आप मिस मत कीजिएगा यहाँ पे। देन आपका no the module 16 is an evaluation module will be. Okay, ये आपका मॉड्यूल 6 डेज तक रहने वाला है, आपकी टेस्ट uh, वगैरह लिए जा सकते हैं, तो प्लीज अपनी लर्निंग को स्किप मत कीजिएगा, एफईए में प्रेजेंट रहिएगा ऑन टाइम। ओके, ये यहाँ पे सिखाया जा रहा है। Understand that they need to apply all the skills they have learned module 15. Okay, जो भी आपने मॉड्यूल 15 में सीखा है वो स्किल को यहाँ पे लर्न करना है, रिवाइज करना है। Okay, complete the CAPSTONE. Okay, तो अपनी लर्निंग को इंक्रीज करना है, तो इसको भी, क्योंकि हम कोई भी मॉड्यूल स्टार्ट होता है तो आपकी लर्निंग को रीलर्न करते हैं, वही चीज इसमें यहाँ पे है। सो रीलर्न करना है जो भी आपने मॉड्यूल 15 में सीखा है। ओके स्टूडेंट्स, ना देन नेक्स्ट आपका है understand that the capstone violation will be based on case study that will progress every day. Okay, absent will, okay, तो यहाँ पे कहा जा रहा है जो भी आपका मॉड्यूल है ये, इसमें प्रेजेंट रहना है। अगर आप एब्सेंट रहोगे तो ये आपकी लर्निंग को इम्पैक्ट करेगा, आपकी परफॉर्मेंस रिजल्ट जो होगा वो पूर होगा। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि आपको प्रेजेंट रहना है। ओके स्टूडेंट्स, ना सो प्लीज हर एक स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करती हूँ अपनी लर्निंग को, क्योंकि देखिए एफईए हमें क्या फैसिलिटी फैसिलिटीज देता है कि अगर आप कोई भी आपका रीजन है, आप और सेशन भी अटेंड कर सकते हो, तो यहाँ पे वो नहीं करना है आपको, इसी सेशन में अपने सेशन जो भी आपका क्लास का टाइम है उसी में ही प्रेजेंट रहना है। ओके, जो ये आपका मॉड्यूल 16 चल रहा है इसको मिस नहीं करना है, ये आपकी लर्निंग पे बहुत पूर परफॉर्मेंस देगा। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स ना। चलिए पार्ट बी चेकआउट कर लेते हैं। Okay, what is a capstone project? तो आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा आपकी लर्निंग में, सो, ये आपको कंप्लीट करना है। The capstone learning project has become a Part of the university degree curriculum. Okay, ये CAPSTONE जो भी लर्निंग है, प्रोजेक्ट है, ये यूनिवर्सिटी डिग्री के करिकुलम में भी प्रेजेंट लेना। CAPSTONE एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि आप ये जो यूनिवर्सिटी में भी इसका करिकुलम दिया गया है। देन ये हमारे किस चीज़ के लिए यूज होता है, ये एक हमारी डे टू डे लाइफ में कोई भी, यानी कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें ये CAPSTONE प्रोजेक्ट हमें हेल्प करता है। तो ये uh, मुझसे ज़्यादा मुझे लगता है फैसिलिटेटर गाइड कर सकेंगे, क्योंकि मुझे भी इसकी ज़्यादा डिटेल नहीं, मुझे जो भी ऑनलाइन मिलता है मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सो आई होप आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स लर्नर्स। सो ये अच्छे से आपको फैसिलिटेटर ही गाइड करेंगे, देन आपको मैं इसको रीड आउट करके दिखा दूंगी। ओके, चलिए आगे देखते हैं।
According to National University, a capstone project aims to demonstrate a student's mastery of a particular subject or field of study. It is typically a culminating project that integrates and applies the knowledge and skills acquired throughout the course of a degree program.
राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के अनुसार एक CAPSTONE परियोजना का उद्देश्य किसी विशेष विषय या अध्ययन के क्षेत्र में एक छात्र की महारत को प्रदर्शित करना है। यह आमतौर पर एक समापन परियोजना है जो डिग्री प्रोग्राम के दौरान अर्जित ज्ञान और कौशल को एकीकृत और लागू करती है। What is a capstone project? 132 W. The capstone project has become an integral part of the university degree curriculum. It can take many various forms, but its purpose remains the same. The capstone project is a unique opportunity to carry out independent group research in order to devise an innovative solution for a real-world problem. While a project of the scope and scale can be challenging, it can also be very rewarding. The capstone project is usually the final assignment and plays a vital role in preparing students for the world of work thanks to its practical applications and ability to help hone students' professional knowledge and skills. It's the last big test before graduation, building a strong connection between what students learn and what they'll face in their careers, ensuring a smoother transition into the professional world.
Students learner, चलिए एक्टिविटी बुक में आपका CAPSTONE में आपको नोट राइट डाउन करना होगा, इससे रिलेटेड जो भी आपको प्रोजेक्ट दिया जा रहा है। अगर आपको उसमें कुछ हेल्प चाहिए नोट्स में, देखिए मुझे वो टॉपिक नहीं पता है, ओके, वो टॉपिक आप मुझे मैसेज करेंगे अगर, देन वो टॉपिक मैं आपको अवेलेबल करा सकती हूँ। ओके, मैं बहुत स्टूडेंट की हेल्प करने की कोशिश करती हूँ जो मेरे से होता है। अगर आप मुझे टॉपिक का नाम, क्योंकि स्टूडेंट मुझे मैसेज करते हैं, काफ़ी स्टूडेंट मुझे मैसेज कर, मैंने जितना हो सका मैंने हेल्प की। जो भी आपका टॉपिक है आप मुझे वो टॉपिक का नेम मेंशन कीजिए, नेम के अकॉर्डिंगली ही मैं आपके लिए कर सकती हूँ। Okay, ask your facilitator, ask your monitors.
आस्क योर, जो भी आपके सीनियर हैं उनसे वो टॉपिक बताइए, उस पर आपको आ, क्या है, देन आपको उससे रिलेटेड टॉपिक मैं आपको हेल्प कर सकती हूँ। समझ रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? टॉपिक का नेम, जो भी टॉपिक आपको दिया जा रहा है, जो भी आर्टिकल है, नोट्स हैं, क्योंकि कुछ भी हम राइट डाउन करते हैं उसका नेम होता है। ओके, देन आप नेम मुझे राइट डाउन कीजिएगा, देन मैं आपको हेल्प कर सकती हूँ। क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट मुझे मैसेज करते हैं, देन उसका टॉपिक नहीं राइट डाउन करते, तो आस्क योर फैसिलिटेटर, पहले ही आप उनसे आ, आ, पूछ सकते हो कि हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है, ताकि आप उससे प्रैक्टिस कर सको। ठीक है, वो मैं आपको नेम बता सकते हैं, देन मैं आपको वो हेल्प कर सकती हूँ वो नोट्स क्रिएट करने में, देन आप उससे, उससे आपको काफ़ी हेल्प होगी। आई होप आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। देन आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपके लिए वीडियो यूजफुल रहेगी। यूजफुल रहेगी तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, देन और स्टूडेंट के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मॉड्यूल काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा। क्योंकि ये नोट आप, आप ये वीडियो पहले ही देखिएगा, पहले ही शेयर कीजिएगा, और मैं आपको हेल्प कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे सपोर्ट सिस्टम है, उनके थ्रू आपको हेल्प हो सकती है। ओके स्टूडेंट्स, लेना है, चलिए नेक्स्ट मॉड्यूल में मिलेंगे।